दोस्तों, आजकल फेसबुक तो सभी लोग यूज़ करते हैं, तो फेसबुक के संदर्भ में एक बहुत बड़ी जानकारी मिली है, जिसके मुताबिक फेसबुक ने भारतीय बाज़ारों के लिए तीन नए फीचर्स को लॉन्च किया है। इसमें खासतौर पर वॉइस पोस्ट का नाम शामिल है। इसके अलावा नए फीचर्स के तौर पर यूज़र्स को स्टोरीज़ को सेव करने और पुराने स्टोरीज़ को आर्काइव करने का ऑप्शन मिलेगा। ये नए फीचर्स स्टोरीज फीचर्स के लिए लॉन्च किए गए हैं। भारतीयों के लिए लिमिटेड फ़ोन स्टोरेज की समस्या को ध्यान में रखकर फेसबुक ने एक फीचर्स को लॉन्च किया है, जिसमें यूज़र बाद में देखने के लिए फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को सेव कर सकते हैं। अब यूज़र्स फेसबुक के कैमरे से क्लिक या रिकॉर्ड किए गए फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को फेसबुक में ही सेव कर पाएंगे। इन्हें देखने के लिए यूज़र्स को फेसबुक अकाउंट में लॉगिन करना होगा। साथ ही फेसबुक के में बाद में शेयर किए जाने के लिए भी फोटेज फ़ोटोज़ को सेव किया जा सकता है, यानी यूज़र्स को तुरंत फ़ोटो क्लिक कर एडिट कर पोस्ट करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसके अलावा वॉइस पोस्ट फीचर की बात करें तो यूज़र्स अब अपनी स्टोरीज में ऑडियो मैसेज जोड़ पाएंगे। वॉइस पोस्ट फेसबुक कैमरे के लिए एक नया ऑप्शन होगा। यूज़र्स ऐसे पोस्ट में बैकग्राउंड पिक्चर या टेक्स्ट भी जोड़ पाएंगे। अंत में एक अंत में नए आर्काइव ऑप्शन की बात करें तो फेसबुक अब पुराने सारे स्टोरेज का आर्काइव तैयार करेगा। फेसबुक ने जानकारी दी है कि यूज़र्स के लिए प्राइवेट होगा और 24 घंटे बाद गायब नहीं होगा। मिली जानकारी के मुताबिक यूज़र चाहें तो अपनी मर्जी से इस पोस्ट को दोबारा शेयर भी कर सकते हैं। फेसबुक ने फेसबुक इस फीचर को बंद करने का विकल्प भी यूज़र को मुहैया कराएगा। फिलहाल सेव फोटो और वीडियो फीचर को फेसबुक के एंड्रॉयड के लिए ही जारी किया गया है। इसे फिलहाल फेसबुक लाइट और आईओएस ऐप्स के लिए तैयार नहीं के लिए जारी नहीं किया गया है। फेसबुक के साथ ही ये भी जानकारी फेसबुक ने साथ ही ये भी जानकारी दी है कि वॉइस पोस्ट को डेटा की समस्या को ध्यान में रखकर तैयार किया है। इसे लो डेटा नेटवर्क कंडक्शन में भी उपयोग किया जा सकता है। वॉइस पोस्ट को केवल 20 सेकंड तक ही रिकॉर्ड किया जा सकता है। हालांकि शुरू में इसे फेसबुक लाइट यूज़र्स को ही उपलब्ध कराया जाएगा, बाद में एंड्रॉयड यूज़र्स को दिया जाएगा। आईओएस यूज़र के लिए इस फीचर की उपलब्ध उपलब्धता को लेकर कोई जानकारी नहीं दी गई है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये फेसबुक के संदर्भ में जो जानकारी दी है बहुत पसंद आई होगी। आप कृपया हमें लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि ऐसी बहुत सी लेटेस्ट जानकारी हम आपको दिन प्रतिदिन उपलब्ध कराते रहेंगे। हम लोग कम से कम 10 से 15 वीडियो डेली अपलोड करते हैं, इसलिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।